हलो एवरिवन आप सबको मेरा नमस्कार इस वीडियो के अंदर मैं बहुत ही सरल भाशा में आपको बताऊंगा कि चाइना पाकिस्तान एकोनॉमिक कोरिडोर जो बनेगा तो इसके भारत के लिए क्या माइने होंगे और पूरी दुनिया के लिए क्या माइने होंगे इस पर हमा इससे पहले मैं आगे बढ़ूँ आपको जो विश्व का मानचित्र है वर्ल्ड का जो मैप है वो अच्छे से पता होना चाहिए यह है मिडलीस्ट का एरिया और यह है भारत, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, इरान और यह है वो देश जिनमें तेल बहुत ज़ादा है जो ओप कहा जाता है इसमें इरान, इराक और साओधी अरेविया तीनों से हम बहुत ज़्यादा तेल खरिदते हैं खास कर साओधी अरेविया और इराक से लेकिन इरान से भी हम बहुत ज़्यादा तेल खरिदने लगे हैं खास कर पिछले 15 सालों में यह जो तेल है यह जहाजों में यहां यह रास्ता लेकर भारत में गुजरात और महाराष्टर पहुचते हैं गुजरात में कई बंदरगाय जहां यह पहुचते हैं जैसे कांडला मुंद्रा पोर्ट एटसेटरा और महाराष्टर में नहावा शेवा मुंबई पोर्ट एटसेटरा तो यह वो रास्ता है जो पूरे पाकिस्तान को क्रॉस करता हुआ चाइना में कश्गार तक पहुँचेगा इसे नाम दिया गया है चाइना-पाकिस्तान एकोनोमिक कोरिडोर मैं रिपीट करता हूँ पाकिस्तान में गौादर से होता हुआ पूरे पाकिस्तान को क्रॉस करके और ये पहुँचेगा चा बास्ता सिर्फ सलक का नहीं बनाओगा, कई जगा यहां पर पहाडों को चीर कर गुफाय बनाई जाएंगी, टरनल बनाई जाएंगी, जिन में से असानी से यातायाद हो सके, इसके अलावा कई जगा पर स्ट्रेजिक रेल्वे स्टेशन भी बनाई जाएंगे, रेल्वे की प एरपोर्ट संभव हो वहाँ एरपोर्ट, जहां पर रोड संभव हो वहाँ पर रोड, तो टोटल इस सब को मिलाके बोलते हैं, चाइना पाकिस्तान एकोनॉमिक कोरिडोर, गुवादर से लेकर कशगार तक यह बलोचिस्तान से होकर गुजरेगा, फिर पाकिस्तान का जो प पाकिस्तान इसे आजाद कश्मीर कहता है, और भारत इसे पाकिस्तान ओक्यूमिक कश्मीर कहता है, इसकी राजधानी है मुजफरबाद, और उसके बाद यह एंटर करेगा चाईना में, कशगार तक यह जाएगा. तो जैसा मैंने बताया ये पहाड़ी रस्ता है, यहाँ पर रोड बनाए जाएंगे, खुबसूरत रोड, लेकिन हर जगा रोड बनाना संभव नहीं होगा, इसलिए कई जगा पहाड़ों के अंदर गुफाएं बनाए जाएंगी, रेल्वे स्टेशन बनाए जाएंगे, या फिर कई जगा एरपोर्ट भी बनाए जाएंगे, अब ये जो एरिया है ये इतना इंपोर्टेंट क्यों है, जैसा मैंने बताया, ये मिडल इस्ट का जो एरिया है, मैं इसे बढ़ा करके दिखा रहा हूँ, ये वो देश हैं जिन में पैट्रोल बहुत ज़ादा होता है, इ यानि ओपैक, अब तेल के जो जहाज हैं, वो गल्फ से होकर, यहां ये समुद्र से होकर ऐसे आते हैं, और क्रोस करते हुए फिर ये अरप सगर की तरफ आते हैं, ये जो घुमावदार एरिया है, इसे बोलते हैं, स्ट्रेट ओफ हर्मुज, यहां से दुनिया का लगबग एक तिहाई ओईल, एक तिहाई तेल इस एरिया से पास होता है, जहाज लेकर जाते हैं, दुनिया का एक तिहाई तेल, यानि इस एरिया को जो कंट्रोल करेगा, वो दुनिया की लगबग एक तिहाई ओईल की सप्लाई कंट्रोल कर सकता है, इस एरिया से जो तेल के जहाज ह यहां पर पाकिस्तान अपना जो तेल खरिदता है वो गौदर पोर्ट के तुरू खरिदता है इन देशों से इरान, इराक और साउधी अरब से तो यह आपको याद रखना है गौदर पोर्ट पाकिस्तान के लिए बहुत ज़ादा इंपोर्टेंट है लेकिन चाइना इतना क् कनेक्शन चाहता है पूरे पाकिस्तान को लेकर आईए इस पर थोड़ा सा परकाश डालते हैं चाइना ये तीन हजार किलोमेटर लंबा सी पैक यानि चाइना पाकिस्तान एकोनोमिक कोरिडर बनना चाहता है जो गौदर को कनेक्ट करेगा काशगार से जो काशगार है ये च 46 बिलियन डॉलर इंवेस्मेंट करके बनाएगा चाइना सी पैक चाइना इसे क्यों बनाना चाहता है इसको समझने के लिए बहुत इंपोर्टेंट है कि हम दुनिया की जो भुगोल है जो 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 जोगर्फी है उसे समझे तो आईए इस पे नजर डालते है ये जो और यरप, इराक, इरान, एटसेटरा चाइना को अगर तेल खरीदना है तो जो रास्ता है वो बहुत लंबा पड़ता है ये रास्ता ऐसे है यहाँ से गल्फ से होते हुए स्ट्रेट ऑफ हरमुज उसके बाद अरैबियन सी, अरैबियन सी के बाद इंडियन ओशियन उसके ये स्ट्रेट ऑफ मलक्का और यहां से ये होते हुए साउथ चाइना सी को क्रॉस करते हुए हौंग कॉंचता है तेल या फिर चाइना में और आगे शंगाई पहुचता है या फिर और आगे जहां जाते हैं तियांजिन पोर्ट तक तो आप ये रास्ता देख रहे हैं कितना लंबा है यहां से ये जो रास्ता है ये इतना लंबा है और ये चाइना के पूर्व में जाता है यानि इस्ट अगर मैं चाइना को डिवाइड कर दूँ तो चाइना का ये है इस्ट वाला पार्ट पूर्वी पार्ट और ये है पश्चिमी पार्ट चाइना का जो पश्चि पार्ट में तेल आना ही पड़ेगा क्योंकि वेस्टन पार्ट तक कोई समुद्री रास्ता है ही नहीं इसको थोड़ा सा और डिटेल में देखते हैं यह वो रास्ता है जब इंडिया को क्रोस कर चुका है यानि इंडियन ओशन को क्रोस कर चुका है और इसके बाद जो जहा ज इसे बोलते हैं स्ट्रेट ओफ मलक्का यह आप नीचे देख रहे हैं इंडोनेशिया यह हजारों टापू हैं जिने मिलाके बोलते हैं इंडोनेशिया लगभग 17,000 से ज़्यादा आइलेंड हैं इन्हें मिलाके इंडोनेशिया बोलते हैं और इंडोनेशिया का यह बहुत फे दोनेशिया के बीच में से होके जाता है और फिर ये जाता है इस समुदर में जिसको बोलते हैं South China Sea, South China Sea को क्रोस करते हुए ये जहाज पहुंसते हैं चाइना में हॉंग कॉंग या फिर उपर की तरफ चाइना के Eastern provinces के अंदर, तो ये है पूरा रास्ता, अब ये रास्ता South China Sea स बारे में बताऊं, जैसा मैंने बताया, ये चाइना है, पूरा चाइना है, अगर मैं चाइना को डिवाइड कर दूं दो हिस्सों में, ये एक लाइन है, जो चाइना में टैंक चॉंग से लेकर आहुई तक जाती है, इस लाइन को बोलते हैं, हु, हुआन यॉंग लाइन, और ये है चाइना का पश्चिमे हिस्सा, वेस्ट और ये है इस्ट, तो इस लाइन को अगर मैं देखूं, तो इसके इस्ट में, यानि इस एरिया में चाइना की 94% आवादी रहती है, और चाइना का इतना बड़ा हिस्सा, यानि 50% से भी ज्यादा हिस्सा ऐसा है, जहाँ प भारत अब चाइना था, युद होता है कल, तो चाइना को अपनी जो आर्मी है वो IT से वैस्ट लाने में भी बहुत समय लगेगा, मैं अभी एक भारत के एक आर्मी मैं से बात कर रहा था, तो उन्होंने मुझे बताया कि चाइना को अपने इस्ट से वैस्ट तक अपनी आर अर्बन एरिया नहीं है, 6% population चाइना की रहती है सिर्फ इतने बड़े एरिया के अंदर, इसी से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये एरिया किस तरह का है, अब मैं आपको बताता हूँ कि South China Sea में क्या समस्या चल रही है और चाइना इतना परिशान क्यूं है, इसके लिए और इंडोनेशिया के बीच में से ये गए और फिर गए इस एरिया में जिसको बोलते हैं South China Sea, उसके बाद ये पहुँचे चाइना या फिर South Korea और जापान, ये है South China का एरिया, ध्यान से देखिए इस एरिया को, very very important, South China Sea में इसके जो boundary पे बॉर्डर पे जो country हैं वो कौन-क ताइवान, ताइवान एक अलग देश है जिसकी राज़दानी ताइपी है और बीच में पढ़ता है ये विशाल महसागर जिसे बोलते हैं South China Sea, South China Sea के अंदर ये आप टापू देख सकते हैं, ये वाले जो island है इन्हें बोलते हैं Paracel, प-A-R-A-C-E-L, इसके नीचे हैं Sprat list very very important और तीसरे हैं Scarborough Island, Scarborough Island, जो की फिलिपिन्स के नजदीक हैं, ये फिलिपिन्स के नजदीक हैं Scarborough Shawl, तो ये कई island है South China Sea के अंदर, तो देखे हैं क्या समस्या चल रही है, मुखे समस्या ये है, South China Sea पे हर country अपना कबज़ा जमाना चाहता है, Philippines भी, Vietnam भी, Taiwan भी कुछ हिस्सा चाहता है, Malaysia, Indonesia भी कुछ हिस्सा चाहते हैं, South China Sea के जो ये टापू है, इन पे हर कोई अपना अधिपत्ते जमाना चाहता है, और क्यों? क्योंकि South China Sea खनीज का भंडार है, मिंडल्स का भंडार है, और दूसरी बात, South China Sea पर जो कबज़ा करेगा, वो जो पूरा trade का रास्ता है, क्योंकि एक ही रास्ता है, चाहिना, जापान, South Korea, तो South China Sea को जो कंट्रोल करेगा, वो बहुत ज़ादा commercial activity को कंट्रोल करेगा, देखते हैं कैसे, पहले इसका थोड़ा इतिहास जानते हैं South China Sea का जिया और हन, ये चाइना में राजवंच थे, जो राज करते थे, और चाइना कहता है कि 2000 से 4000 साल पहले जब ये राज करते थे, तब South China Sea पर भी ये वंच राज किया करते थे, 9-9 चाइना ने एक बनाई हुई है, इस डाइगराम का अब्ध्यान से देखिए, इसमें मैंने red color के ये 9 mark बनाई हुए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ये से बोलते हैं 9 dash line, 9 dash बनाई हुए, यानि जादतर जो South China Sea का हिस्सा है, चाइना कहता है कि जो 9 dash line है, ये हमारी है, लेकिन दूसरे country इसे recognize नहीं करते, UN clause यानि युसयुक्त राष्ट संग ने South China Sea का मुद्दा सुलजाने की कोशिश की एक बार, उन्होंने इसको South China Sea को बटवारा किया कई देशों के अंदर, लेकिन जो बटवारा किया उससे ज्यादातर देश नाखुश है, UN clause को बोलते है United Nations Convention on the Law of the Sea, 21 century के अंदर अभी latest क्य चल रहा है South China Sea में, ये एक बहुत important trade route बन चुका है, सारे जो जहाज हैं वो तेल लेकर इसी रास्ते से जाते हैं, इसलिए हर देश South China Sea को अपने अंदर मिलाना चाहता है, तो argument जो है South China Sea में वो किस बारे में है, सबसे पहला जो nine dash line है, चाइना कहता है कि ये हमारी है, nine dash line के अंदर समुद्र का जितना भाग है, वो हमारा है, लेकिन कोई भी देशी से नहीं मानता, दूसरा, जो मुखे दो टापू है, एक है स्पाटले और दूसरा है पैरासल, जो मैं आपको डागराम में दिखा चुका हूँ, ये बहुत ही important है, और जातर countries इनी दो को लेकर हैं, तो देखते हैं, इनके बीच में क्या लड़ाई हो रही है, ये है पैरासल और स्पाटले, इनको लेके क्या लड़ाई है, इनको लेके लड़ाई ये है, चाइना कहता है कि पूरा का पूरा साउच चाइना सी मेरा है, इसकी डिमांड बिल्कुल क्लियर है, चाइना कहत जब फिलिपिन्स ने केस कर दिया था चाइना के उपर वियत नाम कहता है कि जो स्पार्टले और पेरसल टापू है वो सतरवी शताबदी से हमारे है फिलिपिन्स कहता है कि जो स्कार बोरो शुवाल आईलेंड है वो हमारे हैं क्योंकि वो हमारे बिल्कुल पास है फिलिपिन्स चाइना की मनमानी से परिशान हो गया था उसने अंतराष्ट्रिय अदालत का दर्वाजा खटखटाया इंटरनेशनल कोर्ट अफ जस्टिस जिसका हैड़कॉर्टर है हॉलेंड के अंदर एक जगा है जिसको बोलते हैं हाग तो इंटरनेशनल कोर्ट अफ जस्टिस है नैधरलेंड या हॉलेंड में हाग के अंदर फिलिपिन्स ने इसका दर्वाजा खटखटाया अदालत का और इस अदालत ने चाइना को पीछे हटने को कहा उन्होंने कहा कि साउच चाइना सी पर आपका सिर्फ हिस्टोरिकल जो क्लेम है जो आप कहते हैं कि हमने 9-9 बनाई हुई है उस पर कोई अधिकार नहीं है फिलिपिन्स ये केस जिद गया उसके बाद मलेशिया मलेशिया भी इसमें बहुत सारा हिस्सा साउच चाइना सी में अपना क्लेम करता है खास कर स्पाटले ग्रूप का क्योंकि जो स्पाटले के टापू है वो मलेशिया से थोड़ा सा पास है और बुरुनई एक छोटा सा देश है बुरुनई वो भी South China Sea में अपना थोड़ा सा हिसम मांगता है यानि चारों तरफ South China Sea ऐसे देशों से घिरा हुआ है जो चाइना का जो डॉमिनेशन है South China Sea में उसे कंटेस्ट करते हैं उसे नहीं मानते अब South China Sea में क्या चल रहा है वियतनाम, ताइवान और फिलिपिन्स इन्होंने जो South China Sea के अंदर टापू है उन पे थोड़ा थोड़ा कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर दिया है अपनी सेनाई यहां पर लगा दिये और चाइना ने पिछले खासकर 18 महिनों के अंदर बहुत सारी कं आ रहा है जिससे जो समुद्र का एको सिस्टम है जो भांके वनस्पती और जानवर है वो डेस्ट्रोई हो रहा है एको सिस्टम और यह एक और एन्वार्मेंटल कंसर्न है चाइना ने भी अपनी बहुत सारी मिलिटरी South China Sea के अंदर लगा रखिये खासकर चाइना ने अपनी या फिर जापान भी जाता है तो जापान चाइना का सबसे बड़ा दुश्मन है हलांकि दोनों देशों के बीच में हर साल 350 बिलियन डॉलर कर ट्रेड अभी होता है लेकिन चाइना और जापान सबसे बड़े एडवरसरी है तो चाइना जापान की भी कल को अगर South China Sea को कंट है इसका जो धरातल है समुदर के नीचे बहुत सारे तेल के भंडार है नैचरल गैस के भंडार है तो यह हजारों लाखों करोड रुपे का मुनाफ़ा चाइना नहीं खोना चाता है South China Sea पर कबजा करने का मतलब यह है कि South China Sea के जितने भी खनिज है मिनरल्स है जो नैचरल ग जापान जैसे वियतनाम उनके साथ मिलकर स्टेटेजी बना रहा है अमरीका वियतनाम और फिलिपिन्स को टेकनलोजी प्रोवाइड कर रहा है मिलिटरी हार्डवेर प्रोवाइड कर रहा है जिससे वो अपनी सैने शक्ती बढ़ा सके इसके अलावा अमरीका भारत और जाप के साथ मिलके इंडियन ओशन के अंदर नेवल एक्सरसाइज भी करता है जिसे बोलते हैं मालवार एक्सरसाइज ये चाइना के लिए बहुत बड़ा सरदर्द बन गया है अब आपको ये समझ में आ गया होगा कि चाइना CPEC क्यों बिनाना चाहता है एक जो रस्ता है जहाजों से पाकिस्तान को क्रोस करता हुआ चाइना काशगार तक ये रास्ता ले ले ये छोटा भी फड़ेगा और साथ चाइना सी की प्रॉबलम भी रही होगी इसमें चाइना का खच्चा भी बहुत कम होगा और चाइना मेडलीस्ट से ज्यादा अच्छे संपर्ग बना पाएगा एशियन कंट्री से जो सेंट्रल एशियन कंट्री से हैं इससे ज्यादा अच्छा अपना व्यापार बढ़ा पाएगा ये चाइना का जो वन बैल्ट वन डॉट पॉलिसी है जो चाइना बनाना चाहता है उसका भी हिस्सा है इसलिए चाइना के लिए बहुत ज़्यादा इं में बस गई लेकिन जब इस एरिया में भी चाइना का संपर्क होगा मिडल इस्टन कंट्री से और बाकी सेंट्रल एशन कंट्री से तो चाइना का ये वाला पाट भी डवलप होगा इंडस्ट्रिलाइज हो पाएगा इसलिए चाइना पुराना चाहता है CPEC चलिए इस पर अगर हम चाइना पाकिस्तान एकोनोमिक कोरिडोर को ध्यान से देखें तो ये पहले तो बलोचिस्तान से होगी गुजरता है और जब ये चाइना में एंटर करता है उससे पहले ये वाला जो एरिया है ये ये पाकिस्तान ओक्यूपैड कश्मीर है इसे गिलगिट बल्टिस कि वो चाइना को ये इजाज़त दे कि वो यहां से रस्ता बनाए इसमें भारत अगर नहीं चाहेगा तो यहां से रस्ता पाकिस्तान चाइना नहीं बना सकते इस एरिया को पाकिस्तान ने military occupy किया हुआ है इस पर अपनी सेना से जबर्दस्ती कबजा किया हुआ है इसे पाकिस्तान आजाद कश्मीर कहता है और भारत पाकिस्तान occupied कश्मीर कहता है ये रस्ता यहां से होके जाता है यानि भारत के एक हेरिया से होके जाता है इसलिए भारत की पर्मिशन के बिना CPEC नहीं बन सकता दूसरी बात अगर चाइना का यहाँ पे कंट्रोल भड़ेगा पाकिस्तान उक्यूपाइड कश्मीर में तो भारत के लिए अच्छी बात नहीं है भारत को फिर पाकिस्तान और चाइना दोनों से एक साथ निपटना पड़ेगा जो भारत के लिए बहुत बड़ा हमारी सुरक्षा के लिए खत्रा है तो य diagnose पहला खत्रा चाइना-Pakistan Έकॉनोमिक कोरिड़र को लेकर दूसरा सबसे बड़ा खत्रा भारत के लिए ये है कि गौादर पोर्ट से सिरफ 72 किलोमेटर की दूरी पर भारत अपना पोर्ट बना रहा है डवलप कर रहा है इरान के अंदर ये है पाकिस्तान ये है अफगानिस्तान और ये है इरान तो अफगानिस्तान से होता हुआ एक र भारत लगभग 300 million dollar की investment कर रहा है अफगानिस्तान से भारत के रिष्टे बहुत अच्छे हैं भारत का बहुत close friend है अफगानिस्तान और भारत का एक अच्छा दोस्त है इरान 300 million dollar की investment अफगानिस्तान के अंदर कर रहा है नरेंदर मोदी अफगानिस्तान से रिष्टे बढ़ा रहे हैं इंप्रूव कर रहे हैं क्योंकि वह जानते हैं कि अफगानिस्तान और इरान की मदद चाहिए अगर हमें गौादर पोर्ट को काउंटर करना है तो तो अफगानिस्तान और इरान अफगानिस्तान में बहुत सार तो भारत चाबार पोट बना रहा है और चाबार पोट और ग्वादर पोट दोनों बहुत ही पास है सिरफ 40 किलोमेटर का डिस्टेंस है दोनों के बीच में और अगर ग्वादर पोट में चाइना को एंट्री मिल गई यह जैसा कि इसी पैक थुरू मिल जाएगी तो ग्वाद की पूरे Middle East से सप्लाई काट सकता है क्योंकि भारत की जो सप्लाई है वो इसी रूट पे डिपेंड करती है तो ग्वादर कोट पर चाइना की अगर प्रेजन्स भड़ती है तो ये भारत के लिए दूसरा बहुत बड़ा खत्रा है भारत अपनी दोस्ती अफगानिस्तान से भड़ा रहा है और सल्मा डैम भारत में अभी अभी इनोग्रेट किया अफगानिस्तान के साथ और हैरात के अंदर 300 मिलियन डॉलर की इंवेस्मेंट हाइडरो पावर प्लांट भारत बना रहा है इसके अलावा इरान में 20 बिलियन डॉलर की इंवेस्मेंट कर रहा है भारत इरान से अपने रिष्टे और अच्छे करने के लिए इसके अलावा एक और बहुत इंपोर्टन इश्यू पर आते हैं बलोचिस्तान पाकिस्तान का मैप इसके लिए आखको जानना पड़ेगा ये है पाकिस्तान का कॉलिटिकल मैप ये है बलोचिस्तान ये पूरा जो ब्राउन कलर में है ये है बलोचिस्तान ये है नीचे सिंध जिसकी राजधानी है कराची यह है पंजाब पाकिस्तान वाला पंजाब है यह भारत के पंजाब से बहुत बड़ा है यह है पाकिस्तान का ट्राइबल एरिया आदिवासी एरिया जिसे कहते है फाटा फेडरली एड्मिनिस्टर ट्राइबल एरिया और यह है नॉर्थ वेस्टन फ्रेंट फ्रेंटियर और की पाकिस्तान occupied कश्मीर से होता हो भी जाएगा और बलोचिस्तान से होता हो भी जाएगा अब पाकिस्तान occupied कश्मीर तो हमने देख लिया लेकिन बलोचिस्तान हमने नहीं देखा तो बलोचिस्तान के बारे में थोड़ा जानते हैं बलोचिस्तान पाकिस्तान का 44% एरिया है ल साथ जो बलोचिस्तान है ये independent था लेकिन पाकिस्तान ने अपनी military भेज़कर जबरदस्ती बलोचिस्तान को इस पई कभजा जमा लिया और बलोचिस्तान तबसे पाकिस्तान के अधीन है बलोचिस्तान जो है यहां पर बहुत ज़दा जो natural gas, minerals इसके भंडार है पूरी गैर अधिकृत है और बलोचिस्तान में human rights violation बहुत जादा है यानि मानवादी कानों का हनन बहुत जादा होता है वहाँ के जो leader है उन्हें जान से मार दिया जाता है इन फैक्ट बलोचिस्तान को आजाद करवाने के लिए बहुत सारी organization है जिनमें सबसे मुख्य है बलोचिस्तान Liberation Army और पार्टी है जिसको बोलते हैं बलोचिस्तान Republican Party के जो नेता है अकबर गुगती उनको 2006 में पाकिस्तान आर्मी ने माल डाला और इनके जो पोते हैं ब्रहम and rights violation किये हुए है वो बहुत ही जादा है मानवादिकारों का जो हनन है वो बहुत जादा है इसके अलावा बलोचिस्तान आजादी के लिए पुकार रहा है नरेंदर मोदी ने अभी अभी एक बहुत अच्छी चीज़ की अपना जो लाल के लिए से address दिया 15 अगस्त में उसम बहुत जो बलोचिस्तान में मुस्लिम है वो सुनी है लेकिन कुछ शिया भी है और तालिबान से कुछ जो लड़ा के भातर बलोचिस्तान आ गए थे वो अलकाइदा गुरुप के थे और अलकाइदा आप जानते हैं सुनी आतंवदी संग्ठल है तो इन्होंने जो शिया है महाँ पर काफी मारकाट की, काफी ज़ादा उनकी जो मजजिने थी वो तोड़ी और उनके लोगों को मारा बलोचिस्तान में इसके अलावा जो बड़े बड़े पॉलिटिकल लीडर है उनका सरे आम, कतले आम पाकिस्तान करता है इसलिए बलोचिस्तान के मानवादिकारों की रक्षा के लिए जरूरी है कि भारत बलोचिस्तान की आजादी के लिए नड़े और अगर बलोचिस्तान आजाद हो गया तो CPEC बनने का जो सपना है वो सपना ही रह जाएगा यानि बलोचिस्तान को जो economically exploit पाकिस्तान करता आ रहा जैसे ब्राहूर, किरहार, मकरन के पहाड है या फिर सुलिमान के पहाड है जिनसे होकर बोलन पास के थुरू इसकी राजधानी केटा के अंदर जाना पड़ता है तो ये एक जो रास्ता है ये इतना आसान नहीं होगा पहली बात दूसरी बात CPEC को बनाने के लिए बहुत सा एसे आतंगवादी संग्ठन है जो इसमें अपना हिसा मांगेंगे इसलिए ये बनना इतना आसान नहीं है इन फैक्ट चाइना इस पे पुरनर विचार भी कर रहा है क्योंकि इसकी जो कॉस्ट है बनाने की वो भी बहुत जादा है 46 बिलियन डॉलर और इसके लिए जो पाक पाकिस्तान को अगर सबक सिखाना है तो सबसे पहले बलोचिस्तान में जो बलोच रिबल है उनको बढ़ावा देना होगा बलोचिस्तान में एक नहीं ऐसे हजारों वीडियो बरामद हुएं जिन में वहाँ पे पाकिस्तान के मिलिटरी कतले आम कर रही है वहाँ के लोगों वो एक्स्ट्रीम पोवर्टी में गरीबी के अंदर रहते हैं बलोचिस्तान में ऐसी ऐसी ग्रेव्ज मिली हैं ऐसे दफन करने वाले स्थल मिले हैं जहां से हजारों कंकाल बरमद हुएं जिनका कोई रिकॉर्ड नहीं है बलोचिस्तान में बहुत सारे पॉलिटिकल लीडर्स हैं जिनको मौत के घाड उतारा गया है जैसे अकबर बुगती और इस वक्त नरेंदर मोधी ने उस सबसे चीचीज की वो ये की कि लाल किले से बलोचिस्तान को सपोर्ट किया बलोचिस्तान आज भारत की तरफ बड़ी उमीदों से देख रहा है बलोचिस्तान की इस पुकार को भारत को सुनना चाहिए दूसरा सबसे बड़ा इशू है चाइना का चाइना से भारत को जो खत्रा है वो भढ़ जाएगा ग्वादर पोर्ट पर भी छबार पोर्ट को जो काउंटर करेगा चाइना उस पर भी और पाकिस्तान उक्यूपेड कश्मीर के अंदर भी पाकिस्तान उक्यूपेड कश्मीर भारत का हिस्सा है तो फिर भारत क्यों इजा दूनते और एक दूसरा वियू भी है वो ये है कि भारत में कुछ ऐसे लोग हैं जो ये कहते हैं कि हमें शान्ती वारता पाकिस्तान से रखनी चाहिए चाहे पाकिस्तान भारत में कितना भी टेररिजम करे लेकिन बादचीट का दरवाजा हमेशा खुला रखना चाहिए अगर CPC बनेगा तो पाकिस्तान एकनोमिकली बहुत मजबूत हो जाएगा और अगर पाकिस्तान बहुत एकनोमिकली मजबूत हो जाएगा तो वहाँ पर टेररिजम उल्टा कम हो जाएगा क्योंकि विक्सित देशों में टेररिजम relatively कम होता है इसलिए अगर पाकिस्तान डवलप हो गया तो भारत और पाकिस्तान के बीच जो रिष्टे है वो बहुत अच्छे हो जाएंगे आपको क्या लगता है क्या भारत को जो बलोचिस्तान के अंदर मानवादिकारों का हनन हो रहा है वो पूरी दुनिया को उसके बारे में उजागर करना चाहिए उन्हें जागरुक करना चाहिए और बलोचिस्तान की अजादी के लिए बलोचिस्तान के साथ कंदे से कंदा मिला कर खड़ा होना चाहिए या फिर भारत को CPEC बनने देना चाहिए आपके जो भी विचार है आप उसे कमेंट्स में लिखके बता सकते हैं ये वीडियो आपको कैसा लगा आप ये भी कमेंट्स में लिखके मुझे बता सकते हैं और अगर आप चाहते हैं कि मैं सरल भाशा में इस तरह के मुद्धे भाविश्य में भी आप तक बनाता रहूं तो वो भी आप लिख सकते हैं This is Dr. Gaurav Garg, I am signing off, thank you for watching